आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। यदि E1 और E2 परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हों तो P E1 intersection E2 बराबर ज़ीरो होता है। तो ये हमें एक कथन दिया गया है और हमसे पूछा जा रहा है कि ये कथन सत्य है या फिर असत्य है। तो इसको मैं एक उदाहरण से आपको समझाऊँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे उदाहरण ले रहा हूँ एक सिक्के का, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कहा इन्होंने कि E1 और E2 परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं। अब ये जो शब्द है अपवर्जी, इसका क्या मतलब होता है? अपवर्जी शब्द का मतलब होता है कि जो दोनों घटनाएँ हैं वो एक दूसरे पर क्या कर रही हैं, निर्भर कर रही हैं, ठीक है। मतलब अगर एक घटना होती है तो दूसरी घटना नहीं होगी, और अगर दूसरी घटना होती है तो पहले वाली घटना नहीं होगी, ठीक है। जैसे जब हम एक सिक्के को उछालते हैं तो हमें क्या-क्या मिल सकता है, या तो चित मिल सकता है या फिर पट मिल सकता है। तो मैं E1 घटना को परिभाषित कर रहा हूँ कि जो घटना E1 है वो क्या है, एक चित आना, ठीक है। चित आना जो है वो घटना E1 है, तो जो चित आना है वो घटना E1 है, और E2 घटना को मैं परिभाषित कर रहा हूँ एक पट आना, तो जो पट आने वाली घटना है वो E2 है, ठीक है। अब अगर मैं E1 के लिए क्या लिखूं, समुच्चय लिखूं, ये तो हमारे पास प्रतिदर्श समष्टि होगी एक सिक्के को उछालने पर कि या तो हमें चित मिल सकता है या हमें पट मिल सकता है। तो अगर मैं E1 के लिए समुच्चय लिखूं तो E1 के लिए समुच्चय में क्या आएगा, क्योंकि E1 क्या है, चित आना, और चित आने के लिए सिर्फ कितनी है, एक घटना, तो वो क्या हो जाएगा, हेड, ठीक है। फिर E2 के लिए अगर मैं समुच्चय लिखूं घटना का तो वो क्या है, पट आना, और पट कितना होता है, एक, तो यानी कि टेल, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ से E1 इंटरसेक्शन E2 लूँ, क्या लूँ, E1 इंटरसेक्शन E2, ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं, क्योंकि हमसे किसके बारे में पूछा जा रहा है, E1 इंटरसेक्शन E2 के बारे में। तो E1 इंटरसेक्शन E2 क्या आएगा, दोनों में इंटरसेक्शन का मतलब होता है उभयनिष्ठ, यानी कि कॉमन, तो दोनों में कॉमन तो कुछ है नहीं, इसका मतलब ये एक रिक्त समुच्चय आएगा, ठीक है। अब हमें पता है प्रायिकता का सूत्र क्या होता है, बताइए। प्रायिकता बराबर होता है अनुकूल परिणाम, ठीक है, अनुकूल परिणाम और बटे में कुल परिणाम, ठीक है। तो अब यहाँ पर E1 इंटरसेक्शन E2 ये आ गया। अब अगर मैं N E1 इंटरसेक्शन E2 निकालूं, N E1 इंटरसेक्शन E2 का मतलब क्या है कि इस जो E1 इंटरसेक्शन E2 में अवयव हैं वो कितने हैं? तो इसमें अवयव तो है ही नहीं, एक भी अवयव नहीं है, यानी कि शून्य अवयव है, ठीक है। और जो हमारा प्रतिदर्श समष्टि था एस, अगर मैं यहाँ से एन एस निकालूं तो एन एस कितना आ जाएगा? ये हमारे पास आएगा, इसमें कितने अवयव हैं? एक और एक दो अवयव हैं। एन एस का मतलब है समुच्चय एस में अवयवों की संख्या, तो इसमें दो अवयव है तो ये दो आ गया। और प्रायिकता का एक और सूत्र होता है एन ई और बटे में एन एस, ठीक है। अब हमें तो किसकी प्रायिकता निकालनी है बताइए? हमें तो प्रायिकता निकालनी है P E one intersection E two, है ना। तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा N E one intersection E two और बटे में क्या आएगा? एन एस, जो कुल परिणाम है, ठीक है। अब ये यहाँ से कितना हो जाएगा? E one intersection E two तो ज़ीरो है और कुल परिणाम यानी कि एन एस हमारे पास कितना है? दो। तो ज़ीरो बटो दो भी क्या होगा? ज़ीरो ही हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई दो घटनाएँ परस्पर अपवर्जी हैं तो उनकी E one intersection E two की जो प्रायिकता होगी वो कितनी होगी? शून्य होगी। और इन्होंने भी हमें कथन में यही कहा है कि जो P E one intersection E two होगा वो क्या होगा? ज़ीरो होता है। इसका मतलब हमें दिया गया जो कथन है वो सत्य है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।